So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर ऑफिशियली देख पा रहे होंगे, NEET 2024 वालों के लिए एमबीबीएस कोर्स में प्रवेश के लिए, एडमिशन के लिए यहाँ पे ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट जारी हो चुकी है। ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होना चाहिए। अगर आपके पास किसी डॉक्यूमेंट्स की कमी है तो आप अभी बनवा सकते हो, क्योंकि अगर इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स में कमी आती है तो आपको प्रवेश में दिक्कत आ सकती है। तो आपके लिए यह जानना बेहद इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की नीड आपको रहने वाली है। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हमको तैयार करके रखने हैं। क्योंकि आपको पता है सक्सेसफुली आपका नीट का एग्जाम 5 मई को हो चुका है, ठीक है। और अब बारी है रिजल्ट की, तो रिजल्ट भी आने ही वाला है जून मंथ में, और सीधा फिर आपका काउंसलिंग होगा, और काउंसलिंग के बाद सीधा आपका प्रवेश हो जाता है मेडिकल कॉलेज में। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज आपका इंतज़ार कर रहा है। काउंसलिंग के थ्रू आपको प्रवेश मिलेगा अगर आपका स्कोर अच्छा है तो, क्योंकि आपका ड्रीम भी यही है मेडिकल कॉलेज में जाने का। तो चलिए डॉक्यूमेंट्स जान लो, क्योंकि यहाँ पे जब आप प्रवेश के लिए जाओगे काउंसलिंग के बाद, तो यहाँ पे आपको कम से कम 15-16 DOCUMENTS की नीड रहने वाली है। तो ये 15-16 DOCUMENTS कौन-कौन से है उसकी लिस्ट मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि यहाँ पर लिस्ट में मेंशन है, पहला तो यहाँ पर देखो आप MBBS ADMISSION APPLICATION FORM, यानी कि जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको फॉर्मेट के थ्रू भरना होगा, वो तो हम अवेलेबल करवा देंगे, और ये तो कॉलेज वाले आपको प्रोवाइड करवाएँगे, तो इसको लेकर कोई इशू नहीं है। फिर अगला आता है आपका नीट एडमिट कार्ड। जी हाँ बिल्कुल, एडमिट कार्ड की रिक्वायरमेंट आपको रहने वाली है। काफ़ी सारे प्रिय विद्यार्थी क्या सोचते हैं कि हाँ हमने तो एग्ज़ाम दे दिया नीट का, अब चलो एडमिट कार्ड को फेंक देते हैं, और बहुत सारे विद्यार्थी एग्ज़ाम देने के बाद फेंक देते हैं एडमिट कार्ड को। ये सबसे बड़ी गलती है। आपको एडमिट कार्ड को संभाल के रखना है, क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। रिजल्ट के बाद जब आपका काउंसलिंग होगा, काउंसलिंग में भी इसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी, और जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब भी एडमिट कार्ड की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। अब यहाँ पे आप बोलेंगे सर हमने तो फेंक दिया, हमारा तो गुम हो गया, या फिर घर पे रखा था वहाँ पे मिल नहीं रहा, तो अब क्या करें। तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, अभी भी मौका है, NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी भी एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिवेट है, आप चाहो तो निकाल सकते हो।
यहाँ पर देखो आप, ये NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे एडमिट कार्ड का लिंक फ़िलहाल एक्टिव है। तो अगर आपने एडमिट कार्ड को फेंक दिया है तो यहाँ से निकाल लो, क्योंकि ये लिंक कुछ दिनों बाद रिमूव हो जाएगा, हट जाएगा, फिर आप नहीं निकाल पाओगे। तो एप्लीकेशन फॉर्म नंबर डाल के और आपका डेट ऑफ बर्थ डाल के आप चाहो तो निकाल सकते हो और उसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख लो। फिर अगला जो डॉक्यूमेंट्स है वो है आपका नीट स्कोर कार्ड, यानी कि जो आपका नीट का रिजल्ट आएगा वो आपको संभाल के रखना है, उसका प्रिंट आउट आपको निकाल के संभाल के रखना होगा, क्योंकि जब आपका काउंसलिंग होगा और काउंसलिंग में जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, तो फिर आप जब जाओगे तो ये रिजल्ट आपको लेके जाना होगा वहाँ पे। फिर अगला यहाँ पर देखो आता है आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, जो आपकी जन्म तिथि है उसका प्रमाण पत्र आपके पास में होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप बनवा सकते हो। फिर अगला आता है, हाँ कोई भी प्रूफ होना चाहिए जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन हो। अगला सीट अलॉटमेंट लेटर, ये तो देखो आपको पता है कि रिजल्ट आने के बाद जब आप काउंसलिंग करवाओगे, काउंसलिंग करवाने के बाद जैसे आपको सीट अलॉट होगा तो वो होता है सीट अलॉटमेंट लेटर, तो वो तो वहीं पर आपको मिल ही जाएगा, है ना, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं सीट अलॉटमेंट लेटर को लेके। फिर अगला आता है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, यानी कि जाति प्रमाण पत्र, ये आपको बनवाना होगा और छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, तो बनवा लो, अभी भी टाइम है आपके पास। रिजल्ट आने के बाद जैसे आपका काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो इसकी ज़रूरत आपको पड़ने वाली है कास्ट सर्टिफिकेट की। तो अगर आपके पास छः महीने से ज़्यादा पुराना है तो भी आपको नया बनवाना होगा, अगर बिल्कुल भी नहीं बना हुआ है तो भी आपको बनवाना होगा, ये ज़रूरी है आपके लिए। क्लियर। फिर आता है पीस रिसिप्ट, जितना भी आपने पीस NTA को दिया है, जैसे कि फॉर्म का पीस आपने दिया है तो उसका भी रिसिप्ट आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जब आप काउंसलिंग करवाओगे तो उसका भी पीस आपको देना होगा, तो उसकी भी रिसिप्ट संभाल के रखना, किसी भी कागजात को इधर उधर मत फेंकना। बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं जो हर किसी फॉर्म हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, पीस की रिसिप्ट हो गई, पता नहीं कहाँ रख देते हैं, भूल जाते हैं। ये गलती आप मत करो, अवेयर हो जाओ, क्योंकि आपके भविष्य का सवाल है, आपके करियर का सवाल है, इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ, ठीक है। अगला क्लास टेंथ का मार्कशीट, क्लियर, और क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट, ये आपके पास में होना चाहिए। आधार कार्ड, ये आईडी प्रूफ कोई सा भी यूज कर सकते हो, बट बेटर रहेगा आधार कार्ड। अगला आता है आपका करेक्टर सर्टिफिकेट, ये तो आपके स्कूल में बनी जाएगा। आपका चरित्र का प्रमाण पत्र कि आपका करेक्टर तो सही है ना, तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको चाहिए।
फिर यहाँ पर अगला डॉक्यूमेंट्स आता है आपका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, यानी कि टीसी, जहाँ से आपने ट्वेल्थ की है, है ना, तो उस स्कूल से टीसी ले लो आप, क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। जब आपका काउंसलिंग में सिलेक्शन हो जाएगा और जब आप मेडिकल कॉलेज में प्रवेश के लिए जाओगे तो टीसी ज़रूरी है, ओरिजिनल। फिर अगला आता है आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट। अब यहाँ पे आप बोलेंगे सर ये क्या होता है, कैसा दिखता है, अभी सब आप, आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि आ, किस प्रकार का होता है ये, कहाँ बनता है, है ना सब। तो ये माइग्रेशन तो आप जहाँ आपने ट्वेल्थ की थी ना उस स्कूल से आपको मिल जाएगा, ठीक। फिर अगला आता है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, यानी कि आपका मूल निवास प्रमाण पत्र, ये भी बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं बना रखा है तो बनवा लो, टाइम है अभी आपके पास। फिर अगला आता है इनकम प्रूफ, यानी कि आय प्रमाण पत्र, तो वो भी नया बनवाना होगा, छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो आय प्रमाण पत्र अभी से बनवा लो आप। फिर अगला आता है पेरेंट्स पैन कार्ड की कॉपी। आपके जो पेरेंट्स हैं उनका जो पैन कार्ड है उनकी कॉपी की रिक्वायरमेंट आपको रहने वाली है। इनके बाद फिर आपको एफिडेविट बनवाना होगा। ये तो कॉलेज में ही बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे आपका सिलेक्शन होगा, जब आप कॉलेज में चले जाओगे तो वहीं पर बन जाएगा एफिडेविट, क्लियर। फिर अगला यहाँ पर देखो ये गैप सर्टिफिकेट, ये इस प्रकार का। अगर आपने ट्वेल्थ के बाद कहीं पे कोचिंग की है, कहीं पे तैयारी की है और उसके बाद जब आप जा रहे हो, एक साल का गैप है, दो साल का गैप है, तो फिर आपको गैप सर्टिफिकेट बनवाना होगा। अब ये कहाँ पे बनेगा? ये बनेगा आपके जो आपके तहसील हो गया या फिर जिला हो गया, जहाँ पर जो कोर्ट होते हैं, तो वहीं पे जाके आप इसको बनवा सकते हो, नोटरी करवा के बन जाएगा। आधे घंटे पाँच दस मिनट का काम है, तो ये उसी टाइम पे बन जाएगा। इसको लेके कोई आपको दिक्कत नहीं लेनी, ठीक है। तो गैप सर्टिफिकेट एक लिख लो आप चाहो तो, डॉक्यूमेंट्स की जो भी है ना आपका नोट्स वगैरह जिसमें लिख सकते हो आप, तो ये गैप सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है। हेल्थ सर्टिफिकेट, जी हाँ बिल्कुल, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो हेल्थ सर्टिफिकेट कंपलसरी है। अब आप बोलेंगे सर ये कहाँ पे बनता है और किस प्रकार का होता है, तो यहाँ पे देखो आप, ये जो दिख रहा है ना, बस यही है हेल्थ सर्टिफिकेट। ये बनता है आपके गांव में भी बन जाता है, आपके तहसील में भी बन जाता है, आपके जिला जहाँ शहर में आप रहते हो वहाँ पे भी बन जाता है, सरकारी अस्पताल में किसी भी सरकारी डॉक्टर से आप बनवा सकते हो, बट डॉक्टर गवर्नमेंट होना चाहिए, उससे जाके बोल देना कि हमको हेल्थ सर्टिफिकेट बनवाना है, ये फॉर्म आप ले जाना बट, क्योंकि उनके पास नहीं होता, ये तो आपको लेके जाना होगा। और ये कहाँ पे मिलेगा? जो स्टेशनरी की दुकान होती है, जहाँ से आप किताबें खरीदते हो, पेन खरीदते हो, है ना, बस वहीं पे ये मिल जाता है। उनसे बोल देना कि हमको हेल्थ सर्टिफिकेट चाहिए, तो वो दे देंगे और इसको ले जाके डॉक्टर के पास चले जाना, सरकारी अस्पताल में वो बना देंगे, जिसमें आपका एक तो वो वेट देखेंगे कि आपका वेट कितना है, आपकी हाइट कितनी है, आपका ब्लड ग्रुप कौन सा है, है ना, ये सब देखेंगे वो। बस ये बेसिक जानकारी होती है, बस यही होता है आपका सर्टिफिकेट, हेल्थ का सर्टिफिकेट, क्लियर। और अगला आता है इनकम सर्टिफिकेट, ये इस प्रकार का होता है, इस प्रकार का, जिसमें आपकी वार्षिक आय, मंथली आय, इसका वो ब्यौरा होता है, क्लियर। फिर अगला देखो आप, डोमिसाइल सर्टिफिकेट इस प्रकार का होता है, मूल निवास, जैसा कि मैंने आपको बताया। और आपका माइग्रेशन इस प्रकार का होता है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जो कि आपको ट्वेल्थ जहाँ से आपने की वहाँ पे आपको मिल जाएगा। ट्वेल्थ के जो आपके प्रिंसिपल हैं उनसे जाके बोल देना कि सर हमको माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए। अगला मैंने आपको बताया फीस की रिसिप्ट, जो आपने नीट का फॉर्म भरा तो आपने पंद्रह सौ रुपये, सत्रह सौ रुपये, जो भी आपकी कैटेगरी है उसके अनुसार आपने जो पेमेंट किया उसका प्रूफ, और जो आप काउंसलिंग में पैसे दोगे उसका प्रूफ आपके पास होना चाहिए। और जाति प्रमाण पत्र मैंने आपको बता ही दिया कि इसको तो तैयार करके रख लो, अगर छः महीने से ज़्यादा पुराना है तो नया बनवा लो, नहीं तो फिर उस टाइम पे कहाँ पे जाओगे बनवाने के लिए। और ये आपका जैसे ही रिजल्ट आएगा, और मैंने आपको बताया एक तो नीट रिजल्ट और नीट का अलॉटमेंट लेटर, ये तो बाद की बात है, ये तो आपको ऑटोमेटिक मिल ही जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और ये बर्थ सर्टिफिकेट इस प्रकार का होता है, जन्म प्रमाण पत्र, ये देखो आप। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो आपको बनवाने होंगे, ये सारी लिस्ट देख लो, जिसमें आपका एक तो ये नीट का रिजल्ट हो गया, ठीक है, एक आपका एडमिट कार्ड हो गया, एक आपका स्कोर कार्ड हो गया, ठीक है, एक आपका बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, और एक आपका अलॉटमेंट लेटर हो गया, है ना, एक आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, एक आपका पीस रिसिप्ट हो गया, ठीक है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, और आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसको आप मूल निवास बोलते हो, एक आपका इनकम सर्टिफिकेट जिसको आप आय प्रमाण पत्र बोलते हो, हेल्थ सर्टिफिकेट स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, और gap certificate, affidavit, character certificate, ये डॉक्यूमेंट्स की नीड आपको रहने वाली है। तैयार कर लो, अगर किसी डॉक्यूमेंट्स में कमी है तो बनवा लो। बाकी मन में कोई डाउट है तो कमेंट करके मेरे को बताओ आप, क्योंकि मैं आपके साथ हूँ, सारे कमेंट में देखूंगा। आपके मन में फिर भी कोई डाउट रह गया हो, सारे डॉक्यूमेंट्स वैसे मैंने बता दिए, और इसको लेके वैसे आपने चैनल सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, बेल आइकन पे प्रेस कर ही लिया होगा, तो और भी मैं क्लियर कर दूंगा आपके मन में जो भी डाउट रहेगा। और हर अपडेट यहीं पे आपको मिलेगा, नीट का, बीएससी नर्सिंग का, पैरामेडिकल का। सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। धन्यवाद।